खिलोने वाला, खिलोने वाला, नए नए खिलोने लो, रंग बिरंगे खिलोने लो प्यारे बच्चो, जब आपकी गली मोहले में कोई खिलोने वाला आता है और इस तरह की आवाज लगाता है तो आप बड़े खुश हो जाते होंगे और आपका भी मन करता होगा कि हम भी खिलोने ले, नए-ने खिलोने ले आजकल वैसे तो इस तरह के फेरी वाले जो खिलोने बेचते हैं गली-गली में जाकर, महले-महले में जाकर उनकी संख्या कम हो गई है लेकिन फिर भी कभी-कभी आपको ऐसे खिलोने वाले जरूर मिल जाते होंगी खिलोनों से खेलना किस बच्चे को अच्छा नहीं लगता खिलोने सभी को अच्छे लगते हैं और आपको भी नए-नए खिलोने जब मिलते हैं तो बड़े ही खुश हो जाते होंगी जब आपका जनम दिवस आता है या कोई त्योहार आता है किसी मेले में आप जाते हैं तो नए-नए खिलोने आप जरूर लेते होंगे प्यारे बच्चो आज की हमारी कवीता है खिलोने वाला और ये कवीता लिखी है कवीतरी सुबद्रा कुमारी चोहान ने इसमें एक बच्चा होता है, उसको भी आपकी ही तरह खिलोने बड़े पसंद आते हैं, लेकिन उसको खिलोनों की जगे पर अपनी मा का साथ चाहिए, उसको खिलोने नहीं लेने हैं, लेकिन अपनी मा के साथ रहना है, आईए कवीता में किस-किस तरह के खिलोने की बात की जा पिन्जडे में गेंद एक पैसे वाली चोटी सी मोटर गाड़ी है सर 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 चलने वाली सीटी भी है कई तरह की कई तरह के सुन्दर खेल चाबी भर देने से भगबग करती चलने वाली रेल गुडिया भी है भहुत भली सी पहिने कानों में बाली छोटा साती सैट है छोटे छोटे हैं लोटा थाली छोटे छोटे धनुषबान हैं है छोटी छोटी तलवार नई खिलोने लेलो भाईया जोर जोर वे रहा पुकार मुन्नू ने गुढिया ले ली है मोहन ने मोटर गाड़ी मचल मचल सरला कहती है मा से लेने को साड़ी कभी खिलोने वाला भी मा क्या साड़ी ले आता है साड़ी तो वह कपडे वाला कभी कभी दे जाता है अम्मा तुमने तो ला करके मुझे दे दिये पैसे चार कौन खिलो ना लेता हूँ मैं तुम भी मन में करो विचार तुम सोचोगी मैं ले लूँगा तोता बिली मोटर रेल पर मा ये मैं कभी न लूँगा ये तो हैं बच्चों के खेल मैं तलवार खरीदूंगा मा या मैं लूंगा तीर कमान जंगल में जा किसी ताड़का को मारूंगा राम समान तपसी यग करेंगे असुरों को मैं मार बगाऊंगा योही कुछ दिन करते करते राम चंद्र बन जाऊंगा यहीं रहूंगा कोशल्या, मैं तुमको यहीं बनाऊंगा, तुम कह दोगी वन जाने को हस्ते हस्ते जाऊंगा, पर्मा बिना तुम्हारे वन में मैं कैसे रह पाऊंगा, दिन बर घूमूंगा, जंगल में लोट कहां पर आऊंगा, किस से लूंगा पैसे, रूठूंगा तो क कोन मना लेगा कोन प्यार से बिठा गोद में मन चाही चीजे देगा कवीतरी सुभद्रा कुमारी चोहान प्यारे बच्चो ये थी आज की हमारी कवीता खिलोने वाला जिसकी कवीतरी हैं सुभद्रा कुमारी चोहान और सुभद्रा कुमारी चोहान की एक बहुती परसिद कव में भी पढ़ेंगे और कविता का नाम है जासी की रानी लक्षमी बाई आईए अब हमारी कविता खिलोने वाला की ब्याख्या करते हैं सरलार्थ करते हैं और इसमें समझते हैं क्या-क्या कहा गया है इस कविता में एक छोटा सा बच्चा अपनी मां से बात कर रहा है और वो बताता है कि खिलोने वाला आया है और उसके पास अनेक परकार के खिलोने है लेकिन वो कौन-कौन से खिलोने लेगा इसकी बाद भी इसकविता में होती है लेकिन साथ में खिलोने के साथ-साथ उसको अपनी मां के साथ ही रहना है चाहे वो खिलोने ले चाहे खिलोने ना ल अब छोटा सा बच्चा क्या-क्या बाते कर रहा है? किस-किस तरह के खिलोने की बाते कर रहा है? आईए समझते हैं वे देखो मा आज खिलोने वाला फिर से आया है छोटा बच्चा अपनी मा से कहता है कि देखो मा आज खिलोने बेचने वाला फिर से आया है कई तरह की सुन्दर सुन्दर नए खिलोने लाया है और उसके पास अनेक परकार की सुन्दर सुन्दर रंग बिरंगे खिलोने है हरा हरा तोता पिंजडे में उसके पास एक तोता है हरे रंग का जो की पिंजडे में है गेंद एक पैसे वाली और एक गेंद भी है जो एक पैसे में मिलती है छोटी सी मोटर गाड़ी है और साथ में मोटर गाड़ी कैसे आवाज करती है सर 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 जब वो चलती है तो सर सर के आवाज करती है सीटी भी है कई तरह की और अनेक परकार की उसके पास सीटी है कई तरह के सुन्दर खेल चाबी भर देने से भगबग करती चलने वाली रेल और उसके पास अनेक परकार के खेल खिलोने है और चाबी भर देने मातर से जो रेल गाड़ी है वो भगबग करके चलने लगती है यानि चाबी वाले खिलोने भी है और प्यारे बच्चो आपने भी चाबी वाले खिलोने जरूर देखे होगी और आपके पास जरूर होगी, अभी आप थोड़े से बड़े हो गए हो, लेकिन अगर आप याद कीजी पहली कलास में, दूसरी कलास में जब आप थे, तो आप थोड़े छोटे थे और आपने इस यूटे बच्चे को इस तरह के खिलोने अच्छे लगते हैं, लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो जाता है, आप भी थोड़े-थोड़े बड़े हो रहे हैं, तो आपके खिलोने जो हैं, उनकी पसंद बदल जाती हैं। आगे बच्चा कहता है गुडिया भी है बहुत भली सी पहने कानों में बाली और खिलोने वाले के पास एक गुडिया भी है बड़ी भोली भाली सी है और उसने कानों में बाली पहनी हुई है और जो लड़किया होती है उनको गुडिया खेलना बहुत पसंद होता है उनको चोटे हैं लोटा थाली और टी सेट में जो थाली लोटा और बाकी के बरतन है वो बहुत चोटे चोटे हैं लेकिन आपके मम्मी के पास बहुत बड़े बरतन होते हैं जिनसे वो रसोई गर में खाना पकाती है तो चोटा सा टी सेट है खिलोने वाले के पास चोटे चोटे हैं ताकि उसके पास आए और खिलोने खरीदे इसलिए जोड जोड से वो पुकार रहा है कि भी नए नए खिलोने ले लो मुन्नू ने गुडिया ले ली है मोहन ने मोटर गाड़ी और आसपड़ोस के जो बच्चे हैं उसमें मुन्नू नाम के बच्चे ने गुडिया ले ली है और मोहन ने क्या ले ली है मोटर गाड़ी अब ये सारी बाते छोटा सा बच्चे अपनी मा से कह रहा है कि मुन्नू और मोहन ने क्या क्या ले लिया है मुन्नू ने गुडिया ले ली है मौहन ने मोटर गाड़ी मचल मचल सरला कहती है मा से लेने को साड़ी और सरला कहती है कि मा तुम भी एक साड़ी ले लो लेकिन क्या साड़ी खिलोने वाले के पास मिलती है नहीं, खिलोने वाला तो सिर्फ खिलोने बेचता है और साड़ी तो साड़ी बेचने वाले के पास मिलती है और सरला अपनी मा से मचल मचल कर पूछती है कि क्या खिलोने वाला भी कभी साड़ी लेकर आता है साड़ी तो कपड़े बेचने वाला लेकर आता है अम्मा तुमने तू लाग करके मुझे चार पैसे दे दिये है अब बच्चा आगे अपनी मा से कहता है कि अम्मा तुमने तू मुझे चार पैसे दे दिये है अब कौन खिलोने लेता हूँ मैं तुम भी मन में करो विचार अब इन चार पैसों से मैं कौन से खिलोने खरीता हूँ, अपने मन में विचार करो, अपने मन में सोचो, तुम सोचोगी मैं ले लूँगा तोता, बिल्ली, मोटर, रेल, और फिर बच्चा खुदी मा के जवाब के बारे में बोलता है, कि तुम सोच रही होगी कि मैं तो क्या ले लूँगा, या तो तोता लूँगा, या बिल्ली लूँगा, या मोटर ले लूँगा, या फिर रेल का खिलोना ले लूँगा, लेकिन आगे बच्चा कहता है, ये तो हैं बच्चों के खेल, कि मा, ये सारे तो बच्चों के खिलोने हैं, तोता, बिल्ली, मोटर, रेल म अब बच्चा अपनी मा से कहता है कि जो 4 पैसे आपने मुझे दिये हैं उनसे या तो मैं तलवार खरीदूंगा या फिर मैं तीर कमान यानि कि धनुषबान खरीदूंगा जंगल मेजा किसी ताड़का को मारूंगा राम समान अब बच्चा बड़ी-बड़ी बाते कर रहा है जिस परकार रामायन में भगवान राम ने वन में जाकर ताड़का राक्षशी को मारा था तो इसी परकार वो कहता है कि मैं तो क्या ले लूँगा तीर कमान धनुश बान लूँगा और अपने धनुश बान से जंगल में जाकर किसी ताड़का को मारोंगा ताड़का एक राक्षशी का नाम है जिसका वद किसने किया था भगवान राम ने प्यारे बच्चो अगर देखते हैं या फिर रामायन आपने सुनी है तो आपने जरूर इसके बारे में सुना होगा तो छोटा बच्चा कहता है कि मैं कोई छोटे मूटे खिलोने नहीं लूँगा जैसे कि तोता बिल्ली मैं तो क्या लेने वाला हूँ धनुश बान और भगवान राम की तरह मैं ज क्या होते हैं राक्षष और जो राक्षष हैं जो रिस्वी मुनियों को परिशान करते हैं तपस्वियों को परिशान करते हैं उनको मैं अपने धनुश बान से भगवान राम की तरह मार भगाऊंगा प्यारे बच्चो जब आप रामायन देखते हैं तो आपका भी बड़ा मन करता है कि जैसे भगवान राम राक्षशों को मार भगा रहे हैं तो आप भी ऐसा ही करें या फिर कोई भी नाटक आप देखते हैं कोई भी मुवी आप देखते हैं तो उसमें जो हीरो करता है वैसा ही आपको करने का मन करता है तो यहाँ पर जो कवीता में हमारा बच्चा ह उसने भी रामयन देखी होगी और भगवान राम से उभोत पर भावित हुआ होगा इसलिए वो अपनी मा से कह रहा है कि मैं तो धनुषबान खरीदूंगा और जंगल में ताड़का जैसी राक्षशी को मार भगाऊंगा जैसे भगवान राम ने किया था और साथ में सारे रा राम चंद्र बन जाओंगा और इस तरीके से अपने धनुषबान से प्रैक्टिस करते करते अभ्यास करते करते मैं भी भगवान राम चंद्र बन जाओंगा आगे बच्चा कहता है यहीं रहूंगा कोशल्या मैं तुमको यहीं बनाओंगा और जैसे भगवान राम की माता क जाने के लिए कहा गया था, वैसे ही अगर तुम मुझसे कहोगी वन में जाने के लिए, जंगल में जाने के लिए, तो मैं हस्ते हस्ते चला जाओंगा, तुम्हारी आज्याका में पालन करूंगा, पर मा बिना तुम्हारे वन में मैं कैसे रह पाओंगा, अब छोटा बच्च चला तो जाओंगा, लेकिन मा तुम्हारे बिना वनमे में कैसे रह पाओंगा, जंगल में मुझे अकेले रहने की आदत नहीं है, मैं तो हमेशा तुम्हारे साथ रहता हूँ, इसलिए बच्चा थोड़ी चिन्ता में आ जाता है, अब बच्चा सोचता है दिन बर घुमूंगा जंगल में लोट कहां पर आऊंगा कि जंगल में दिन बर घुमता रहूंगा तलवार से राक्षशों का वद करता रहूंगा लेकिन फिर लोट कर मैं कैसे आऊंगा कहां पर आऊंगा क्योंकि मा तुम जंगल में मेरे साथ नहीं होगी किस से ल तो कौन मुझे मनाएगा, अगर मुझे पैसे चाहिएंगे, तो कौन मुझे पैसे देगा, कौन प्यार से बिठा गोद में मन चाही चीजे देगा, और जंगल में ऐसा कौन होगा, जो जिस तरह से मा मेरे को प्यार से अपनी गोद में बिठाती हो तुम, तो वैसे मुझे चाहे मिले या फिर ना मिले, क्योंकि मम्मी पापा हमेशा हमें प्यार करते हैं, हमारे साथ रहते हैं और उनके साथ हम खुश रहते हैं, तो इसलिए खिलोने से ज़्यादा बच्चे को अपनी मा का साथ भी प्यारा है. प्यारे बच्चों, आप भी तो अपने मम्मी पापा के साथ रहते हैं, और जब कभी आपकी मम्मी आपसे दूर चली जाती है, या आपके पापा आपके पास नहीं होते हैं, तो आपको उनकी कितनी याद आती है, मम्मी पापा के साथ रहना हमारे लिए सबसे खुशी की बात होती है चाहे खिलोने मिली चाहे खिलोने ना मिली और ये अच्छी सी प्यारी सी कवीता लिखी है सुबद्रा कुमारी जोहान ने अच्छा ये बताओ एक तरफ आपकी पास आपकी मनपसंद खिलोने है और दूसरी तरफ आपके मम्मी पापा का साथ है तो आप किसको चुनना चाहेंगी आप अपना उत्तर मुझे मैसेज करके बता सकते हैं और जहां तक मुझे लगता है सभी बच्चे अपने माता पिता का साथ ही चाहेंगी क्योंकि खिलोनों से कहीं ज़्यादा अच्छा हमारे मम्मी पापा का साथ होता है आपको कौन-कौन से खिलोने पसंद है आपकी मम्मी पापा ने आपको कौन-कौन से खिलोने दिलाए है क्या आपके गली मुहले में भी कोई खिलोने वाला आता है जिस तरह से हमारे कविता में खिलोने वाला आया है तो इस सारी बाते आप मैसेज करके मेरे साथ शेर कर सकते हैं आज की इस वीडियो में बस इतना ही आशा करती हूँ आपको कवीता पसंद आई होगी साथ में कवीता आपको समझ आई होगी आपकी मैसेज का मुझे इंतजार रहता है मैसेज करके मुझे जरूर बताईए वीडियो आपको कैसा लगा मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई पार्ट के साथ तब तक स्वस्त रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, खुश होकर पढ़ते रहिए मेरी भाषा हिंदी भाषा परिवार से जुड़ने के लिए आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद